आज हम जानेंगे पर स्त्री के साथ संबंध रखने पर, extra marital affair चलाने पर, वैश्यालयों में जाने पर, जुआ, चोरी, मांस, शराब, जीव हत्या इत्यादि सारे कुकर्मों को करने पर जैन शास्त्रों में किस तरह की सजा बताई गई है, क्या कहते हैं भगवान महावीर इन सब पर, ये आज हम जानेंगे। तो घोर पाप कर्मों के विशेष फल को भोगने के लिए एक निश्चित स्थान में जाया जाता है। उस निश्चित स्थान का नाम है नरक। उसमें उत्पन्न होने वाले जीवों को नैरयिक या नारक कहा जाता है। नरक सात प्रकार के होते हैं जैन धर्म के अनुसार। पहली नरक है रत्न प्रभा। इस पृथ्वी में नाना प्रकार के कृष्ण वर्ण वाले भयंकर रत्न व्याप्त होते हैं। उसके तीन हिस्से होते हैं, खरकांड, पंक बहुल कांड और अपबहुल कांड। खरकांड में अनेक प्रकार के रत्न हैं, दूसरे कांड में अत्यधिक कर्दम है और तीसरे में जल की विशेषता है। दूसरी नरक का नाम है शर्करा प्रभा। इसमें भाले, बर्छी आदि से भी अधिक तीक्ष्ण कंकर व्याप्त रहते हैं। तीसरा है बालुका प्रभा, यानी भड़भूंजे की भाड़ की उष्ण बालू या रेत से भी अधिक उष्ण बालू बालुका प्रभा में व्याप्त है। चौथी है पंक प्रभा। इसमें रक्त, मांस और पीप जैसे कीचड़ भरे हुए हैं। पांचवी है धूम्र प्रभा। इसमें राई, मिर्च के धुएं से भी अधिक खारा धुआं व्याप्त है। छठी है तमह प्रभा, यानी यहाँ पर घोर अंधकार रहता है तमह प्रभा में। सातवीं है महातमह प्रभा। इस नरक में घोराति घोर यानी अति घोर अंधकार भरा रहता है। अब जानते हैं कि इन नरक भूमियों में कौन-कौन जाता है। तो इन नरक भूमियों में मांस मदिरा का सेवन करने वाले, वैश्यालयों में जाने वाले, पर स्त्री के साथ संबंध रखने वाले, extra marital affair चलाने वाले, जुआ चोरी करने वाले, शिकार खेलने वाले, महाहिंसात्मक व्यापार करने वाले, परिग्रह धन में तीव्र आसक्ति या मोह रखने वाले जीव जाते हैं। परम अधम देव उन्हें अनेक प्रकार से दुख देते हैं, जैसे मांस खाने वालों को उन्हीं का शरीर काट काट कर और तल भून कर खिलाते हैं। मदिरा या शराब पीने वाले को उबलते हुए सीसा, तांबा और लोहे का रस पिलाते हैं। वैश्या और परस्त्री गमन करने वाले को अग्नि के समान वर्ण वाली लोहे की पुतली से आलंगन, आलिंगन या हग करवाते हैं। जानवरों पर अत्यधिक बोझ लादने वालों से अत्यधिक भार वाली गाड़ी खिंचवाते हैं।
सर्प, बिच्छू आदि जीवों की हिंसा करने वाले को उसके अनुसार बनकर कटवाते हैं। माता पिता आदि वृद्धों की अवज्ञा करने वालों का हृदय भालों से छेदते हैं। चोरी और ठगाई करने वालों को पहाड़ों से पटकते हैं और वृक्षों पर उल्टे सिर लटकाते हैं। गंदे गीत सुनने वालों के कान काटते हैं और कानों में उबला हुआ सीसा डालते हैं। पर स्त्री या दूसरी स्त्री को बुरी नज़र से देखने वालों की आंखें फोड़ी जाती है। गाली देने वालों की और निंदा चुगली करने वालों की जीभ काटी जाती है। अज्ञानी जीवों को बहकाकर कुपथ पर या गलत राह पर चलाने वाले कुगुरुओं को ज्वल्यमान अंगारों पर चलाया जाता है। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी नरक की, narak ke prakar की और नरक में मिलने वाले सजाओं की। आज का प्रश्न है कि कौन सी नरक से निकलकर TIRTHANKAR बना जा सकता है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।